Hello guys welcome to Hax4us YouTube channel and आज जो हम डिस्कस करेंगे वो हमने पिछली बार जो एक प्रॉब्लम देखी थी। प्रॉब्लम ये थी कि भाई अब तक हमने क्या करा है? हमने अच्छा खासा कोड लिख चुके हैं हम अपनी धीरे धीरे हमने चीटर भी पकड़ लिया है चीटर चीटिंग एक्टिविटी की फैसिलिटी दी है चीटर पकड़ने का कोड भी हमने लिख लिया। अब सम अब बात ये प्रॉब्लम आ गई है कि अब जो यूज़र है हमारा या वो यूज़र चीटर है या नहीं है डजेंट मैटर बट जो यूज़र है वो अगर स्क्रीन को ओरिएंटेशन को चेंज करता है आई मीन टू से अगर वो पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में या अगर वो लैंडस्केप में है तो पोर्ट्रेट में, यानी कि जिस भी ओरिएंटेशन में है, अगर वो उससे अपोजिट ओरिएंटेशन में जाता है तो हमारी जो ये आ, क्या कहते हैं हमारी जो क्विज़ ऐप है उसका सारा डेटा लॉस्ट हो जाता है और होता यह है कि वो दोबारा से रिक्रिएट एक्टिविटी हो जाती है। मतलब कि यूँ समझ लो हमने एकदम नया नवेली उस एप्लीकेशन को खोला है। मतलब जब हम अपनी एप्लीकेशन को लॉन्च करते हैं ठीक वैसे ही समझना कि वो एप्लीकेशन एकदम न्यू लॉन्च हुई है। तो ये तो प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि भाई हम हमने भाई क्विज़ ऐप में तीसरे तीसरी उसमें थे लाइक हमें यूज़र तीसरे क्वेश्चन पे था। उसका मन किया भाई उसने लैंडस्केप में कर दिया अपना फ़ोन, ठीक है। तो लैंडस्केप में फ़ोन किया तो अब क्या वो तीसरे क्वेश्चन में था, तो लेकिन जब लैंडस्केप में जैसे ही जाएगा ना वो पोर्ट्रेट से तो पूरी की पूरी एक्टिविटी दोबारा से रिक्रिएट हो जाएगी। यानी कि जो उसका एक्टिविटी का ऑन क्रिएट मेथड है, जो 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 सिर्फ और सिर्फ तभी कॉल होता है जब एक्टिविटी फ्रेश क्रिएट होती है, तो वो लैंडस्केप में जाने के बाद ऑन क्रिएट कॉल हो जाएगा, यानी कि एक्टिविटी फ्रेश क्रिएट होगी। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है? मतलब हमने भाई एंड्रॉयड डेवलपर जो हैं लोग, एंड्रॉयड के ऊपर जो बड़े बड़े लोग बैठे हैं, उन्होंने ऐसा बिहेवियर क्यों चुना? मतलब वो चाहते वो चाहते तो ऐसा भी कर सकते थे कि भाई एक्टिविटी क्रिएट ना हो, मतलब रिक्रिएट ना हो, एक्टिविटी जैसी थी वैसी ही रख देते, लेकिन ऐसा क्यों किया गया? तो इसका जो रीज़न है वो ये है, दरअसल जब आपका फ़ोन Android फ़ोन पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में जाता है तो कई सारी इंटरनल कॉन्फ़िगरेशंस एंड्रॉयड की इंटरनल कॉन्फ़िगरेशंस चेंज हो जाती हैं। सब फॉर एन एग्जांपल, जब आप पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में जाओगे तो मान लो आपका पोर्ट्रेट में आपकी स्क्रीन का जो साइज़ है वो seven twenty into one zero eight zero है। जाहिर सी बात है आपका विथ इन, ये विथ इंटू हाइट बता रहा हूँ मैं, तो जो चौड़ाई है वो कम ही होती है पोर्ट्रेट में और हाइट ज़्यादा होती है, इसलिए seven twenty into one zero eight zero, ठीक है। अब मान लो कि आपने लैंडस्केप में किया तो अब इसका अपोजिट हो जाएगा। अब आपकी स्क्रीन का साइज़ हम बोलेंगे one zero eight zero into seven two zero, because जो विड्थ थी, जो चौड़ाई थी वो अब हाइट हो गई है और जो हाइट थी वो चौड़ाई हो गई है, समझ रहे हो? तो इससे तो इसको मैच करने के लिए अब जब पूरा के पूरा ऐसी कई तरह की इंटरनल प्रॉपर्टीज़ हैं जो चेंज हो जाती हैं जब हम लैंडस्केप से ओरिएंटेशन में जाते हैं या सॉरी लैंडस्केप से पोर्ट्रेट में जाते हैं या पोर्ट्रेट से, मतलब जब भी हम ओरिएंटेशन चेंज करते हैं तो कई सारी प्रॉपर्टीज़ इंटरनली चेंज हो जाती है। तो उस चेंज प्रॉपर्टीज़ को मैच चेंज प्रॉपर्टीज़ को मैच करने के लिए, यानी कि देखो पहले तो आपकी एक्टिविटी पोर्ट्रेट मोड में खुली हुई थी, तो उस पोर्ट्रेट मोड में जो भी इंटरनल प्रॉपर्टीज़ थी, मतलब उनको मैच, मतलब उन्हीं को देख, उन्हीं के हिसाब किताब से आपकी एक्टिविटी क्रिएट हुई थी। अब स्क्रीन साइज़ भी चेंज हो गया है, ठीक है। पहले स्क्रीन साइज़ कुछ और था, अब आपकी ऐप का स्क्रीन साइज़ भी चेंज हो जाएगा, समझ रहे हो। पूरी एक्टिविटी दोबारा से क्रिएट करनी पड़ेगी। और ये इसलिए भी होता है कि अभी क्या है कि हम जो है, हम ऐसा भी कर सकते हैं जब एक्टिविटी रिक्रिएट होती है लैंडस्केप में तो हम लैंडस्केप का अलग लेआउट दे सकते हैं, यानी कि हम चाहें तो लैंडस्केप में अलग एप्लीकेशन दिखेगी, वही ऐप जो पोर्ट्रेट में कुछ और दिख रही थी वही सेम ऐप लैंडस्केप में कुछ और दिखेगी, ऐसा भी हम कर सकते हैं। तो ये फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराने के लिए, और ये कब होगा, जब एक्टिविटी रिक्रिएट होगी, ताकि रिक्रिएट हो तो उसका लेआउट फाइल भी रिक्रिएट हो जाए, मतलब कि लेआउट भी री इन्फ्लेट हो जाए, यानी कि लेआउट फाइल दोबारा से रीजनरेट हो। तो हम दो दो लेआउट फाइल बना सकते हैं, एक लैंडस्केप के लिए, एक पोर्ट्रेट के लिए भी। तो इस तरह का फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराने के लिए इन्होंने ऐसा बिहेवियर चुना है। तो अब आप समझ गए होंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो भाई मेरे, तो हम आज क्या करने वाले हैं, हम सिंपल एक कोड लिखेंगे, हम ये जानेंगे मतलब कि कैसे अब हम अपनी, मतलब देखो भाई एक्टिविटी रिक्रिएट हो रही है, अब इसका तो हम कुछ कर नहीं सकते भाई, ऐसा ये तो नेचुरल बिहेवियर ही है, इसके खिलाफ कुछ नहीं किया जा सकता। लैंडस्केप में जाएंगे तो एक्टिविटी रिक्रिएट होगी ही होगी और ऑन क्रिएट दोबारा कॉल होगा ही होगा, सब फ्रेश हो जाएगा एकदम, जो भी डेटा था वो सब उड़ जाएगा मेमोरी में। तो अब हमें ये करना है, अब लेकिन एंड्रॉयड भाई, एंड्रॉयड डेवलपर जो बड़े लोग हैं उन्हें पता थी कि भाई जाहिर सी बात है डेटा सेव तो करेंगे ही ना लोग, भाई बीच में लैंडस्केप हो गया और एक्टिविटी रिक्रिएट हो गई, तो जो डेटा था वो कहाँ मुड़ गया, उसका क्या अचार डालेंगे, मतलब अब क्या करेंगे, दोबारा से चालू करेंगे? नहीं। तो उन्होंने एक फैसिलिटी दी है और उस फैसिलिटी को हम यूज़ करने जा रहे हैं। तो हम इसके लिए क्विज एक्टिविटी में जाएंगे, क्योंकि हमारा कंट्रोलर भी यही है और हमारी मेन एक्टिविटी भी यही है। तो गाइज एक मेथड है, ठीक है, एक मेथड है जिसको हम आ, ये क्या खोल लिया यार मैंने, हाँ ठीक, एक मेथड है जिसको हमें ओवरराइड करना पड़ेगा, ऑन सेव, हाँ ये रहा, ये वाला मेथड है ऑन सेव इंस्टेंट स्टेट, ठीक है। और इसके दो वेरिएंट हैं, हम जो वेरिएंट यूज़ करने वाले हैं वो ये वाला यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, उसको अभी हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं, इसे वो सिंपल रखेंगे चीज़ों को। तो देखो ये ऑन सेव इंस्टेंट स्टेट जो है मेथड, इसमें भी सुपर कॉल होनी ही होनी है क्योंकि ये खाली नहीं है, इसमें सुपर कॉल ज़रूरी है। तो ये जो मेथड है ये ऑटोमेटिकली, ये हम सिर्फ ओवरराइड कर रहे हैं। अगेन ये एक्टिविटी क्लास का एक मेथड है जिसको हमने ओवरराइड किया हुआ है एंड ये एक्टिविटी मैनेजर ही कॉल करेगा। और ये कब कॉल होगा? ये ठीक तब कॉल होगा जब आप लैंडस्केप से पोर्ट्रेट में जाएंगे, या आप जब पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में जाएंगे, ठीक है। या मैं यूँ कहूँ ये तब तब कॉल होगा, ये कॉल होगा ऑन आपकी जो ऑन स्टॉप मेथड है, ऑन स्टॉप मेथड के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जब हमने एंड्रॉयड हेलो वर्ल्ड एप्लीकेशन के बारे में बात की थी। तो ऑन स्टॉप मेथड से ठीक पहले, समझ रहे हो, ऑन स्टॉप मेथड से ठीक पहले जो मेथड कॉल होता है वो ये वाला मेथड कॉल होता है, ठीक है।
एक मिनट ज़रा। हाँ तो भाई तो हमारे गली वाले जो हैं पागल हो चुके हैं, उन्होंने अपना डीजे ऑन कर दिया है, तो अगर हल्ला वल्ला आ रहा हो बैकग्राउंड में तो उसे इग्नोर करना, मैं थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ, मेरी आवाज़ पे फोकस करना। तो यहाँ पे मैंने आपसे अभी बात की कि जब हम लैंडस्केप से पोर्ट्रेट में जाएंगे या पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में जाएंगे तो ठीक उसी बीच आ, उसी जर्नी के बीच ये वाला मेथड कॉल होने वाला है अपने आप ही। मतलब हम तो करेंगे नहीं, वो एक्टिविटी एक्टिविटी मैनेजर पे छोड़ दो, एंड्रॉयड पे छोड़ दो, बस इतना हमें इतना पता है, इतना तो गारंटी है कि ये कॉल होगा। हमने अच्छा आपको एक्टिविटी लाइफ साइकिल के जो मेथड्स मैंने बताए थे उन्हीं उन्हीं में से एक ये मेथड है, ये भी लाइफ साइकिल मेथड का एक हिस्सा है जिसके बारे में हमने डिस्कशन नहीं की थी। और क्यों नहीं की थी? क्योंकि ऐसे बहुत सारे अभी भी मेथड मौजूद हैं एक्टिविटी क्लास के जिनके बारे में मैंने आपको बताया ही नहीं है और आपको ज़रूरत नहीं है अभी। जब ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि आज इसकी ज़रूरत पड़ गई तो आज इसको डिस्कस हम कर रहे हैं। और ऐसा मत समझना कि लैंडस्केप से पोर्ट्रेट में या पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में जाएंगे तभी ये मेथड कॉल होता है। नहीं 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 नहीं, दरअसल हो क्या रहा है, लैंडस्केप से पोर्ट्रेट में जा रहे हैं तो एक्टिविटी रिक्रिएट हो रही है मेरे भाई। या यूं कहूँ और जनरल वे में, एकदम जनरल वे में कहूँ कि ये कब कॉल होगा, कब इसकी गारंटी कॉल होगी, जब भी आपका मेथड, सॉरी, जब भी आपकी एप्लीकेशन में ऑन स्टॉप, आपकी एप्लीकेशन का ऑन स्टॉप मेथड कॉल होगा। अब आप कहेंगे ऑन स्टॉप क्या है, यानी कि इसका मतलब आपने मेरी वीडियो स्टार्टिंग से नहीं देखी है, सीरीज स्टार्टिंग से नहीं देखी है, तो मैं कुछ नहीं कहने वाला अब, तो मैं डायरेक्टली बात कर रहा हूँ। तो जब भी आपकी ऐप का ऑन स्टॉप मेथड कॉल होने वाला होगा, ठीक उससे पहले हमने बात की थी कि ऑन पोज कॉल होता है, ऑन पोज के बाद ही ऑन स्टॉप कॉल होता है, लेकिन अब नहीं। अब मैं आपको बता रहा हूं और डीप में कि ऑन पोज के बाद भी एक मेथड है, ऑन स्टॉप और ऑन पोज के बीच में एक मेथड है जो कॉल होता है, वो है ऑन सेव इंस्टेंस स्टेट। जी हाँ, लाइक आपने एंड्रॉयड हेलो वर्ल्ड एग्जाम्पल याद होगा, उसके अंदर हमने आ, हमने पूरा प्रैक्टिकल करके देखा था कब कब क्या क्या कॉल हो रहा है। तो उसमें आपने देखा था जब हमने होम स्क्रीन दबाया था, यानी जब एप्लीकेशन को मिनिमाइज़ किया था, तो तो क्या कॉल हो रहा था, ऑन पोज, उसके बाद ऑन स्टॉप, यही था। ऑन पोज के बाद ऑन स्टॉप कॉल हो रहा था। लेकिन एक्चुअली में वहाँ पे भी अगर हमने ये मेथड ओवरराइड किया होता और इसमें लॉक यूज़ किया होता तो हम देख पाते कि दरअसल ऑन पोज के बाद ऑन स्टॉप डायरेक्टली कॉल नहीं हो रहा है, ये भी कॉल हो रहा है, उसके बाद ऑन स्टॉप कॉल हो रहा है। तो इस तो समझ रहे हो, जब भी तो ये जब भी यूज़ हो तभी कॉल होता है जब ऑन स्टॉप कॉल होने वाला हो, ठीक उससे पहले ये कॉल हो जाएगा। समझ रहे हो? अच्छी बात है। अब ये मत भाई देखो, on pause on stop call होने वाला हो तब ये कॉल होता है, ऑन पोज कॉल हुआ हो तब गारंटी नहीं है कि ये कॉल होगा कि नहीं होगा। अगेन मैं बता दूं, ठीक है, नोट कर लो। तो भाई अब इसका फ़ायदा क्या है और यहाँ पे ये क्या है, इसके अंदर क्या आने वाला है, ऊपर आओ अब मेरे भाइयों, अब जरा इसकी इसकी तहकीकात की जाए। आज अब तक हमने इसके बारे में बात ही नहीं की कि यहाँ जो बंडल है इसका काम क्या है। दरअसल इस बंडल का काम यह है कि इस बंडल में बहुत सारी प्रॉपर्टीज सेव हो जाती हैं जब जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है आपका, जब एक्टिविटी को रिक्रिएट करता है तो इसी बंडल का यूज़ करता है और जो कुछ प्रॉपर्टीज़ थी एक्टिविटी की पहले तो उनको मिरर करने की कोशिश करता है कि जैसे एक्टिविटी थी, जो भी प्रॉपर्टीज़ उसकी थी वो सब ऐसी की वैसी रहे, मतलब रेप्लिका करने की कोशिश करता है। इसके बंडल के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन सेव रहती है। जैसे कि वेरिएबल का नाम भी वैसे ही है, सेव्ड इंस्टेंस स्टेट, जो आपकी एक्टिविटीज़ की स्टेट है उसको सेव इसमें हो जा, उसमें उसमें सेव किया जाता है। यानी कि जब ऑन क्रिएट मेथड कॉल होता है एक्टिविटी मैनेजर द्वारा, तो उसमें जो बंडल पास होता है वो ये रहा, वो बंडल खुद बनाता है वो। अब ऑन सेव इंस्टेंस स्टेट वाला बंडल और वो वाला बंडल में कनेक्शन है। दरअसल होगा ये कि जब हम ये वाला मेथड कॉल होगा तो इसमें एक बंडल पास होगा, और इस बंडल में जो मैं डालूँगा, ठीक है, इस बंडल में मैं कुछ भी डाल सकता हूँ। ये बंडल सिर्फ बंडलबाजी के लिए नहीं दिया है, आप इस बंडल का यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं इस बंडल का यूज़ करने वाला हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ ये बंडल का यूज़ क्या होगा फिर। लाइक इसमें मैं कुछ भी डाल सकता हूँ, मैंने बताया था, तो कुछ भी मतलब कुछ प्री डिफाइंड चीज़ें हैं। लाइक एक पुट इंट का भी एक इसमें मेथड होगा, ये रहा। तो पुट इंट का मेथड है जिसमें अगेन स्टार्टिंग में तो हमेशा की ही जाएगी, तो या तो आप की का वेरिएबल बना लो ऊपर, या तो मैं अभी just for the time saving के लिए फटाफट यहीं पे देता हूँ। तो की मैं रख रहा हूँ इंडेक्स, क्योंकि हम जो बंडल में सेव करने वाले हैं वो इंडेक्स, क्योंकि यार हमें ज़रूरत है इंडेक्स की। हमारा जो है, हमारी दिक्कत क्या आ रही है, हमारा डेटा क्या है, डेटा के नाम पे हमारी एक ही चीज़ है, वो है ये करंट इंडेक्स। हमारा करंट इंडेक्स ही खो जा रहा है ना, एक्टिविटी रिक्रिएट होती है तो करंट इंडेक्स वापस से ज़ीरो हो जा रहा है, और जब ये ज़ीरो हो जा रहा है तो हम, हमें लग रहा है कि क्वेश्चन ज़ीरो इंडेक्स पे पड़ा हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि करंट इंडेक्स का काम ये था कि वो बताए कि कौन से इंडेक्स पे क्वेश्चन करंट चल रहा है। लेकिन एक्टिविटी रिक्रिएट होने के कारण ये फेल हो जा रहा है, ये ज़ीरो हो जा रहा है बाहर से, तो फिर हमें लग रहा है कि फिर हम दोबारा से क्वेश्चन फर्स्ट प्रिंट कर दे रहे हैं क्योंकि ज़ीरो करंट इंडेक्स हो जा रहा है। अब यही चीज़ हमें सेव करके रखनी है, जब एक्टिविटी रिक्रिएट हो तो अब ये चेक कर लें कि करंट इंडेक्स की वैल्यू क्या थी, है ना मज़ेदार बात। तो यानी कि हमें एक चीज़ और करनी पड़ेगी, यहाँ से पहले इसको हटा दो, यानी कि हम इसको अब यहाँ पे इनिशियलाइज नहीं करेंगे, ना ना ना, नहीं कर देते हैं, रुको इसको यहीं रखो अभी, इसको बाद में छेड़ेंगे, खामखा आप कंफ्यूज भी हो जाओगे। पहले मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ इंडेक्स में मैं जो है एम करंट इंडेक्स जो इंटीजर वैल्यू है सेव कर दूंगा, ठीक है। हाँ तो भाई छोड़ो, तो यहाँ पे मैंने क्या करा, इस बंडल में बंडलबाजी करी और बंडल में बांध दिया क्या, भाई बंडल तो बांधने के लिए ही होता है ना। इस बंडल में मैंने एक इंटीजर वैल्यू बांध दी है और चूंकि इंटीजर वैल्यू के साथ एक की भी दे दी है ताकि इस इंटीजर वैल्यू को इन फ्यूचर हम लें, गेट करें, तो इंडेक्स यानी कि इस की का यूज़ मैं कर लूँगा। और इस की को मीनिंगफुल रखा है मैंने इंडेक्स, क्योंकि भाई इंडेक्स ही चाहिए हमें, इसी के लिए इंडेक्स ही तो सेव करा रहे हैं हम। अब यहाँ पे लॉजिक लगाते हैं एक, ठीक यहीं पे पता क्या होगा जब ऑन क्रिएट कॉल होगा ना, अब अब मैं सिनेरियो बता रहा हूँ, जैसे ही आपकी एप्लीकेशन में ऑन स्टॉप कॉल हुआ, ठीक है, और सॉरी, जैसी आपकी एप्लीकेशन पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में गई या लैंडस्केप से पोर्ट्रेट में गई, तो हुआ क्या, अब आपकी एक्टिविटी में ऑन क्रिएट मेथड कॉल होगा, ठीक है। अब जब ऑन क्रिएट मेथड कॉल होगा ना, उससे पहले ऑन स्टॉप भी कॉल हुआ होगा और ऑन स्टॉप से पहले ऑन सेव इंस्टेंस भी कॉल हुआ होगा, इस बात की गारंटी है, ठीक है। तो ऑन सेव इंस्टेंस जब कॉल हुआ होगा तो उसमें जो बंडल उसने पास किया, उस बंडल में हमने क्या डाल दिया, हमने इंटीजर डाल दिया। और यही बंडल भाई, यही bundle same to same bundle उठा के क्या करेगा एंड्रॉयड, हमारा ऑन क्रिएट मेथड में दे देगा। यहाँ जो बंडल आ रहा है वो वो वाला बंडल आ रहा है, वही वाला जहाँ पे हमने इंटीजर डाला है जिस बंडल में, ये वही बंडल है। वो है ना बंडलबाजी, मज़ा आ गया ना, मज़ा आ गया कि नहीं? अब समझ में आया इस बंडल का यूज़ क्या है। अब देखो, अब ये यूज़ में आने वाला है। अब ऑन क्रिएट में ये वही बंडल मिल गया हमें, हमें चूँकि चाहिए भी हमें यही बंडल था, तो अब इस बंडल में इंटीजर पड़ा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से हमें इंटीजर निकालना है यहाँ पे ऑन क्रिएट में, तो यहाँ पे ठीक यहाँ पे एक लॉजिक लगा देते हैं, सेटअप लिसनर विसनर यहाँ पे इन इनके ठीक नीचे लगा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ इफ़, अब देखो सेव इंस्टेंस स्टेट अगर नल नहीं है तो कब नल होगा, जब बंडल में कुछ था ही नहीं, ठीक है। ये बंडल नल रहेगा अगर इसमें कुछ डाला नहीं गया होगा तो, यानी कि ऑन सेव इंस्टेंस जो स्टेट वाला मेथड है ऑन सेव इंस्टेंस स्टेट, वो कॉल नहीं हुआ था, इसका मतलब ये है तभी इस बंडल में जो बंडल पास हुआ है वो किसी काम का नहीं है, नल है, वो नल्ला है। तो मेरे भाइयों यहाँ पे मेथड लगाते हैं, और अगर ये सेव इंस्टेंस स्टेट नल नहीं है तो मौज आ गई, यानी कि इसके अंदर माल पानी हमें मिल जाएगा। तो ये तो अब ये तो बंडल है ना, बंडल से मैं कैसे निकालूं? सबसे पहले तो करंट इंडेक्स लिखें, क्योंकि इसकी वैल्यू मुझे री री चेंज करनी है, क्योंकि स्टार्टिंग में ज़ीरो हो चुकी है दोबारा से, अब क्योंकि एक्टिविटी स्टार्टिंग से बन चुकी है, अब ओरिएंटेशन ओरिएंटेशन चेंज हो गया है, एक्टिविटी दोबारा से बन गई है, अब करंट इंडेक्स की वैल्यू ज़ीरो हो गई है, लेकिन अब मैं दोबारा से इसमें चेंज कर रहा हूँ। इससे पहले कि बटन वटन के लिसनर विसनर सेट हों और यूज़र हमारी, इससे पहले कि यूज़र को खबर भी हुए, ये खबर भी नहीं होने देंगे कि करंट इंडेक्स की वैल्यू चेंज ज़ीरो हुई थी बीच में, ठीक है। तो वो तो ज़ीरो हो गई, कोई बात नहीं, होन दे ज़ीरो भाई, होन दे। हम ऑन क्रिएट में इसको दोबारा से वही वैल्यू बनाने वाले हैं जो इसकी पहले थी ऑन क्रिएट से पहले, और वो वैल्यू पड़ी हुई है इसके बंडल के अंदर। और बंडल में हम इंटीजर डालते हैं तो पुट इंट मेथड यूज़ करते हैं, और इंटीजर लेते हैं तो गेट इंट मेथड यूज़ करते हैं। कितना आसान है ना, मेथडों के नाम याद करने मुश्किल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इनके नाम एकदम मीनिंगफुल रखे गए हैं मेरे भाई, एकदम मीनिंगफुल नाम है। तो हमें पहले तो यहाँ देनी है की, जिस की से हमने इसको सेव किया था इंटीजर को भाई, तभी इसकी वैल्यू मिलेगी।
और दरअसल गाइस दूसरा इसका एक आर्गूमेंट देना पड़ेगा, वो दरअसल है एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू। मान लो कि फॉर एनी रीज़न इस की के कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू नहीं है, फॉर एनी रीज़न, हालाँकि ऐसा होता नहीं, बट हमें देना पड़ेगा, ऐसा उन्होंने मेथड बनाया ही है तो आपको देना पड़ेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ ऐसे ऐसा कर दूं और ऐसा कर दूं, ठीक है। एक मिनट, इसके दो वेरिएंट है क्या? Let me check, let me check. Okay guys, तो उसके दो वेर, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, फिर तो बढ़िया है। तो इसके दो वेरिएंट है गाइस, देखो आप देख सकते हो। जब भी आपको देखो हर एक मेथड के कई सारे वेरिएंट है, एंड्रॉयड की खास बात यह है। तो ये दो ओवरलोडेड मेथड है, एक गेट इंट है और एक गेट इंट ये वाला है। इसमें देखो दो आर्गूमेंट जा रहे हैं, पहला तो की जा रहा है और दूसरा डिफॉल्ट वैल्यू। जैसे कि बूलियन एक्स्ट्रा, जब हमने बूलियन के, बूलियन निकाला था ना, तो उसमें डिफॉल्ट वैल्यू गई थी, ठीक उसी के प्रकार यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू भी जा सकती है। बट इसमें एक और वेरिएंट है जिसमें आप डिफॉल्ट वैल्यू के बिना इंटीजर ले सकते हो। तो हम यहाँ बिना डिफॉल्ट वैल्यू के लेने वाले, ठीक है। हमें पता है यार कि इसके अंदर रहेगा ही रहेगा, कहाँ जाएगा, ठीक है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हमने if condition में बढ़िया बढ़िया कर दिया है। तो अब गाइस हो गया काम हमारा, हमने लूप होल को भर दिया है, ठीक है। अब यूज़र चाहे कितनी भी ओरिएंटेशन चेंज कर ले, ठीक है। तो मैं इस एप्लीकेशन को बिल्ड करके नहीं रन करने वाला आज, ठीक है। अब ये आपका होमवर्क है, आप इसको बिल्ड करेंगे, इसको रन करेंगे एंड कोई एरर नहीं आने वाला, ठीक है। कुछ एरर के लिए छूटा ही नहीं है क्योंकि ज़्यादा कुछ किया नहीं हमने। ऑन सेव इंस्टेंस स्टेट को यहाँ पे करा है। अ, मैं एक बार अ, मैं दोबारा से दोहरा देता हूँ कि हमने क्या क्या किया। हमने क्या किया है, हमने बस इतना समझा है कि ये जो बंडल है, आप समझ गए होंगे, जो ऑब्जेक्ट है बंडल का यहाँ पे, इसका यूज़ क्या था। इसका यूज़ इसीलिए दिया गया है कि अगर आप एक्टिविटी की स्टेटस और स्टेट को सेव करना चाहते हैं, किसी भी वेरिएबल को सेव करना चाहते हैं या कुछ भी सेव करना चाहते हैं, किस मेथड में, on save instance state method के थ्रू, तब आप कर सकते हैं। इसमें जो बंडल दिया जाएगा इसमें आप कुछ भी डाल सकते हैं और ये बंडल ठीक यहाँ पे ऑन क्रिएट मेथड में पास हो जाएगा। अगर आपने इसको ओवरराइड नहीं किया हुआ है और इसमें कुछ बंडल में डाला भी नहीं है तो आपका यहाँ पे बंडल जो आएगा इसकी ये जो है नल रहेगा। तो इसलिए मैं नल चेक कर रहा हूँ सिंपल कि अगर नल नहीं है तो जाहिर सी बात है इसमें डेटा पड़ा हुआ होगा, तो मैं ले रहा हूँ। नल है तो डेटा नहीं है, यानी कि ऑन सेव इंस्टेंस वाला बंडल यहाँ पे यूज़ नहीं हो रहा है, नल है ये, ठीक है। तो, तो हम एम करंट इंडेक्स की वैल्यू दोबारा से वही हो गई, तो, तो मौज आ गई, फिर आ गई कि नहीं मौज। अब जैसे ही सेटअप ऑन क्लिक लिसनर होगा, अच्छा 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 सुनो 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 सुनो, अब यहाँ पे एक चीज़ तो रह ही गई, वो ये रह गई भाई, एक चीज़ हम गलत हो, एक चीज़ यहाँ पे दिक्कत देगी, वो ये दिक्कत देगी कि हमने हार्ड कोड करा हुआ है, तो वो अब वो फिक्स करो मेरे भाइयों। हार्ड कोड किया हुआ है आपने, क्या हार्ड कोड किया है वो अभी दिखाता हूँ खोल के।
यहाँ पे रिसोर्सेज में जाएं, ये चीज़ भी फिक्स कर दो, ये मुझे अभी ध्यान में आया। आ, ये वाला इसके अंदर जो क्वेश्चन व्यू है, इसमें इसमें मैंने टेक्स्ट हार्ड कोड किया हुआ है पहला वाला, मतलब टेक्स्ट जो हम क्वेश्चन को चेंज कर रहे हैं वो तो तब कर रहे हैं जब बटन दब रहा है, लेकिन बटन दबने से पहले हमेशा जब एक्टिविटी रिक्रिएट होगी तो वहाँ पे करंट इंडेक्स का रोल ही नहीं है ना, क्योंकि हमेशा बाय डिफ़ॉल्ट यही यही प्रिंट हो रहा है। तो इसको हटा दो मेरे भाई, वरना फिर कोई फिर वही दिक्कत हो जाएगी, हमेशा पहला ही क्वेश्चन प्रिंट हो जाएगा, और वो भी ये वाला क्वेश्चन कैपिटल वाला, क्योंकि यहाँ पे हार्ड कोड किया हुआ है ना मैंने। इसको हटाओ। अब बाय डिफ़ॉल्ट मैं बाय डिफ़ॉल्ट यही फर्स्ट क्वेश्चन ही प्रिंट होगा, बट हार्ड कोडिंग से नहीं, इस बार करंट इंडेक्स की मदद से करेंगे। तो वापस जाते हैं क्विज एक्टिविटी में। तो ये कहाँ हो रहा है? आ, तो गाइज अब कोड थोड़ा सा फिक्स करते हैं, ठीक है। सबसे पहला आ, हमें अपडेट क्वेश्चन स्टार्टिंग में ही कॉल कर देंगे बाय डिफ़ॉल्ट एक अपडेट क्वेश्चन, जिससे पहला क्वेश्चन तो हमेशा प्रिंट हो जब एक्टिविटी न्यू न्यू क्रिएट होगी, उस समय करंट इंडेक्स की वैल्यू जीरो ही रहेगी। तो मैं ऑन क्रिएट मेथड में ही सेटअप लिसनर विसनर सबके बाद यहाँ पे अपडेट क्वेश्चन कॉल कर देता हूँ। कहीं भी कर लो, यहाँ कर लो, बट ज़ाहिर सी इतना ध्यान रखना इस करंट इंडेक्स की वैल्यू चेंज यहाँ पे हो रही है, तो इसके नीचे ही करना आप अपडेट क्वेश्चन को कॉल। तो अब तो ये तो हमारा स्क्रीन पे, अब लेकिन दिक्कत ये हो जाएगी, अब यहाँ पे हमने देखो करंट इंडेक्स की वैल्यू बढ़ा रहे हैं, तो अगर मान लो एक्टिविटी नई नई बनी थी और एक्टिविटी की मान लो एकदम लॉन्च हुई है एप्लीकेशन, ओरिएंटेशन चेंज की बात नहीं कर रहा हूँ, एप्लीकेशन लॉन्च ही करी है हमने और शुरू में करंट इंडेक्स जीरो है, करंट इंडेक्स की वैल्यू इसकी जीरो है, बट यहाँ पे जैसे अपडेट क्वेश्चन स्टार्टिंग में हमने कॉल किया ऑन क्रिएट मेथड से, तो अब क्या इसमें करंट इंडेक्स वैल्यू बढ़ा दी ना हमने, अब बढ़ा दी तो क्या होगा, यहाँ पे करंट इंडेक्स वन हो जाएगा, तो यार जीरो वाला तो कहाँ गोल हो गया। तो यहाँ पे इस लॉजिक को ज़रा ठीक करते हैं, ये वाला लॉजिक यहाँ से हटा दो, कट। तो अपडेट क्वेश्चन का काम सिर्फ इतना ही है कि वो अपडेट ही करे, वो करंट इंडेक्स की वैल्यू छेड़े छाड़े ना, ठीक है। ये करंट इंडेक्स का छेड़ा छाड़ी हम कर लेते हैं यहाँ पे, किसका, ये जो नेक्स्ट बटन है इसको हम दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी अपडेट क्वेश्चन कॉल होगा ही, बट इससे पहले हम ये वाला कोड यहाँ डाल देते हैं। अब ये करंट इंडेक्स यहाँ पे होगा। तो अब हमारा कोड रिफिक्स हो चुका है और काफ़ी कूल है। अब जो है बढ़िया एकदम, यानी कि अब हमारा वहाँ से हार्ड कोड भी हट गया है। तो अब आप सेव इंस्टेंस स्टेट का पूरा पूरा फ़ायदा उठा रहे हैं। तो वीडियो आज की होती है समाप्त, लेकिन ये सीरीज़ समाप्त नहीं होगी और काफ़ी लंबे तक जाएंगे हम। तो वीडियो को लाइक और कमेंट करना मत भूलना, और हमने जो नई बातें सीखी हैं वो आपको पसंद आई और कुछ कंफ्यूजन तो कुछ भी डाउट रहा करे तो मेरे भाई कमेंट में पूछ लिया करो, और कुछ अगर कॉम्प्लेक्स डाउट रहा करे तो मैं आपसे खुद ही बोल दिया करूँगा कि टेलीग्राम में आ जाओ, ग्रुप में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि कमेंट में ज़्यादा डिस्कशन नहीं हो पाएगी ना, आपको समझ सकते हो। कमेंट में छोटी मोटी बातें डिस्कस हो सकती हैं बस।
बाकी अब जो अगले क्वेश्चन मतलब अगली वीडियो में मैं आपको, अभी ओरिएंटेशन वाला मामला ख़त्म नहीं हुआ है, हमने ओरिएंटेशन में एक चीज़ और है, एक कंसेप्ट और इससे जुड़ा हुआ है कि जिसका हम फ़ायदा उठा सकते हैं। मैंने आपसे बात की थी बीच में वीडियो में स्टार्टिंग में कि हम अलग लेआउट फाइल भी दे सकते हैं अलग अलग ओरिएंटेशन के लिए। देखो बाय डिफ़ॉल्ट, अब ये कैसे करेंगे वो मैं अगली वीडियो में यानी कि नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आज हमने बस अपना लूप होल ख़त्म किया है। अब चीटर चीटर ही रहेगा। नहीं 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 गाइज, एक मिनट एक मिनट, हमने एक जो लूप होल ख़त्म किया है, एक minute let me see guys, मैंने अभी देखा एक चीज़ तो मैं भूल ही गया यार, अच्छा हुआ वीडियो ख़त्म करने से पहले याद आ गई कि अभी तक हमने यार चीटर वाला बग तो फिक्स ही नहीं किया ना। अभी तक हमने ये वाला बग फिक्स किया है ओनली कि जो आपका क्वेश्चन जो था वो वही रहे, यानी कि अगर हम सेकंड क्वेश्चन पे थे तो आफ्टर ओरिएंटेशन चेंज हम सेकंड क्वेश्चन पर ही बने रहे। बट एक बात और गौर करो, मैंने आपसे बताया रिक्रिएट होने पर जब एम करंट इंडेक्स कहाँ गया, ये ज़ीरो हो जा रहा है, तो क्या ये फॉल्स नहीं हो जा रहा है? यानी कि अगर चीटर चीट करके आया था और उसने फिर ओरिएंटेशन चेंज कर दिया, यानी कि चीट कर लिया उसने, और चीट करा तो ये चीटर ट्रू हो गया, ठीक है, लेकिन उसने ओरिएंटेशन चेंज कर दिया तो इस चीटर दोबारा फॉल्स हो गया। अब वो आंसर देगा तो इस चीटर प्रिंट ही नहीं होगा क्योंकि इस चीटर की वैल्यू फॉल्स हो गई, तो भाई तो लोचा हो गया। तो मुझे ये ये भी सेव कराना पड़ेगा। आ हा हा, तो ये सेव कराना, अब ये मैं आपके लिए होमवर्क दूंगा भाई, ये भाई देखो मुझे लगना चाहिए ना आपके पल्ले कुछ पड़ रहा है। मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, यानी कि थ्योरेटिकल बता रहा हूँ, कोड आप लिखेंगे, आपका होमवर्क है। और हो सके तो कमेंट में बता देना कि आपने कंप्लीट किया है कि नहीं किया है, या टी जी टेलीग्राम ग्रुप में बता देना, या व्हाट्सएप में बता देना, जहाँ मर्जी बता देना, आपकी इच्छा है, मैं हर जगह हूँ, ठीक है। तो आपको करना ये पड़ेगा, आप सिमिलरली एक चीज़ करेंगे यहाँ पे। अब आप इस बंडल में एक बूलियन डालेंगे। बंडल में बूलियन कैसे डालते हैं वो हम डिस्कस कर चुके हैं, हम कर भी चुके हैं। तो बंडल में बूलियन डालो और एक की रखो, की कुछ भी रख सकते हो, और ये बूलियन दोगे। अब यहाँ ऑन क्रिएट में आओगे तो अगेन इसी इसी if condition के अंदर इस लाइन के नीचे आप अब क्या करोगे, इसकी इस, आ, इस चीटर की वैल्यू को अगेन एक वैल्यू दोगे, और वो कहाँ से दोगे, यहाँ से बूलियन वैल्यू उठाओगे और इसमें डाल दोगे, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आओ। तो जब ये डालोगे तब जो इस चीटर की अगर वैल्यू ट्रू थी तो ट्रू हो जाएगी दोबारा से, तो हमें पता रहेगा कि अब चीटर ने चीट किया था कि नहीं। तो I hope video अच्छी लगी हो, होमवर्क कर लेना, और नहीं करोगे तो बेरोजगार मरोगे, ठीक है, बाय।